हेलो दोस्तो इस वीडियो में हम इलेक्जर निगोडिन सीरप के बारे में बात करेंगे जैसे इसकी डोच किस तरीके से लेनी चाहिए इसे कितनी मात्रा में यूज करना चाहिए और इसे कौन-कौन सी प्रोब्लम्स को दूर करने के लिए यूज किया जाता है इलेक्जर निगोडिन सीरप को रैप्टा कॉस ब्रेट कंपनी द्वारा बनाया जाता है इलेक्जर निगोडिन सीरप 300 ml की पैकिंग में 207 रुपे में आपके नजदी की मेडिकल स्टोर पर आपको बहुत ही आसानी से मिल जाएगा अब बात करते हैं इस सीरप में कौन-कौन से कंटेंट पड़े होते हैं जिससे मिलकर इलेक्जर निगोडिन सीरप बना होता है इस सीरप में आयोडिसेट, प्रोप्टॉन, मैगनीसियम, किलोराइड, मैगनेस सलफेट, सोडियम, मेटा बोनाडेट, जिंक सलफेट, पैरेडॉक्सिन, हैडरोकलोराइड, साइना कोवालामिन, निकोटिनामाइड, इन सभी कंटेंटों से मिलकर इलेक्जर निगोडिन सी अब बात करते हैं, इस सीरप का उपयोग, कौन कौन सी प्रॉब्लम्स को दूर करने के लिए किया जाता है, इस सीरप का उपयोग, मैन रूप से भूग बढ़ाने के लिए किया जाता है, जिन लोग को भूग कम लगती है, खाना बहुत कम खाते हैं, तो उन लोगों के प्रेगनेंट लेडिसों के लिए यह सीरप पूरी तरीके से सेफ होता है आपकी बॉड़ी में किसी भी तरह के न्यूट्रेशन की कमी है तो उस कमी को पूरा करने के लिए आप इलेक्जर निगोडन सीरप का यूज कर सकते हैं अब बात करते हैं इलेक्जर निगोडन सीरप के क्या-क्या साइड एफेक्ट होते हैं अगर इसके साइड एफेक्ट की बात की जाए तो इससे कभी-कभी कुछ साइड एफेक्ट देखने के लिए मिल सकते हैं जैसे की पेट में मरोड होना, नौजिया बॉमेटिंग होना कभी-कभी दस्त की प्राब्लम भी देखने के लिए मिल सकती है अगर इन में से कोई भी प्राब्लम आपको कमभीर रूप से देखने के लिए मिले तो तुरंत आप इस सीरप का यूज करना बंद कर दें और अपने डॉक्टर से संपर्क करें अब बात करते हैं इलेक्जर निगोडिन सीरप का यूज कितनी मातरा में करना चाहिए इसकी डोज किस तरीके से लेनी चाहिए इलेक्जर निगोडिन सीरप की डोज एक अडल्ट व्यक्ति को डॉक्टरो द्वारा 10-15 ml सुबा साम खाने के तुरंत बाद पीने की सला दी जाती है और बहीं बच्चों के लिए अगर बच्चा 5-8 साल का है तो 5-5 ml सुबा साम खाना खाने के तुरंत बाद यूज कर सकता है अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दें और मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें और मेडिशन से संबंदित आपका कोई सबाल है तब आप मुझे कमेंट बॉक्स में पहुँच सकते हैं